असलाम लेकम मैं हूँ एरम एहमद और आप देख रहे हैं नेवर माइंड चो और मेरे साथ the one and only very very famous मुबर्शर लुक्मान तेंक यू एरमाइज पर आज हमारे पर दो और बड़े famous लोग गए हैं मैं आपका introduction करा हूँ सबसे पहले तो सिया दुसेन जहानिया गर्देजी मिनिस्टर है अग्रिकल्चर के यहां पर और मैं से सवाल बाद में बूचूंगा के अग्रिकल्चर कहा हैं जिसकी बिलकुल मलक साथ और मलक साथ और मैं हम पराने कुलीग्स भी रहें एर वाई पर तो बड़े पराने बेदी हैं दोनों एक दूसरे के तो मैं इनको छेड़ता यह भी नहीं मुझे छेड़ते अच्छा ठीक है इस बारे में हम बात करेंगे मेरे questions होंगे कुछ इस बारे में बिलकुल कर लें आप पर इस बारे में पर इस बारे में लाई है तुसी कौन है यह वाई है यह टीम हमारी कीता जमें लेले बनने हैं यह लाल पंप लगे नहीं वो कौन पाई जान में दसोते से वाजिवा मुशर साब आज सानु खुशी होई है के तुसी जड़े जरात दे वजीर पीटी आई दे आज सानु पता लगएगा के तरीन साब दिया कोश शांदी वजा तो जेड़ा असी गरीब तरीन होई पहया ओधी की वजाए नार जेड़े वकील बलाया ओ बैस करके दसरगे के किड़ा साटनल जलम तरीन होया और असी मरंदे करीब तरीन पहुंच गया है जिड़ी तरा के शिड़ी मुशकल तरीन तो तरीन हो दी जा रही है आज बोट क्यों दें दे ओफेर होना नूँ जिऑ होऱ दो फूरा जा ख ninth हो जाए जिन्ना मर्दी ज hee जिन्तरीन दे झोर पालवे आ अनन दे एक कशाइदी मारे शा निदर हे शा थी कर inôi कुंट है किय आपाई सबने का मैं वजीर आए ने ओ कैसा तरह लेले मुननली मिशीनर का मुए और तूँ अगला पईया कट की सेखल चला ना लेया और उना पुछिए कि अवाम ता की बनेगा तुसी चीनी लेह के खोश हो तुसी आटावेज के खोश हो अवाम के तो सोगदा साल एगी आए राजी हो गए आए भी राजी हो जाँगे फिर तौड़ी बारी आजागे एक कदोर राजी हो जाँगे जो असी मरंदे करीं तरीन है ने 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 तौड़ी कवा दिता है ना जी तुसी कहा गया हो लेकिन मुझे एक बात बताएं कि पंजाब का जो काशकार है ना वो एक ही तुपे पूरे घर वालों के लिए एक जोड़ा नी बना सकता है इतना दुकी है और उसको मजीद हम पीस रहे हैं और मैं अभी थोड़े दिन पहले पढ़ रहा था मिरे ख़ाल है कि नियो की रिप उसिंग सुसाइटी हैं जहें सरफ पंजाब में बन रही है और उन्हें बहुत ज़दा हैं वो एग्रिकल्चरल लैंड पर बन रही हैं उनको रोकने के लिए आपकी खुमत हमें नदर नहीं आरी है एक्चुली जाली सुसाइटी हैं जिनकी छे थादार की आपने बात किया वो तो काफी पहले से बन चुकी नी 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 बन चुकी और उसमें गिराने में फिर आफह ने हमने से कोई बियस होज़े इसे कुँमत को दुरान नहीं प्यादा हुआ हम भी घल्ती घुनी lazım हैए उमी मैंने गलती की बाती ही मैंने ये कह है कि जो अब उन उनमें ये छे अधार सुसाइटियों में लाकों लोग हैं जो वहाँ अबाद हैं घर बनाके बैटे हुए। ये बात आपकी बिल्कल बजा है। ये अगरिकल्चर लैंड की प्रोटेक्शन की बात करता है हूँ और मतद्द गौर्मेंट्स में ये बात की और मैं एक जमाने में फारूक लगारी के साथ मिलत पार्टी का जब मैनिफेस्टो बना रहे थे तो पर्टीकुलर्ली हमने ये एक कंडिशन उस मैनिफेस्टो में ए और दुनिया में बहुत से ममालिक में ये कानून है जो हमारे हाँ नहीं है पुराने वक्तों में एक थोड़ा बहुत फिर भी इसका एक जरही और सकनी का एक डिवियन होती थी अर्बन रूर्ट की डिवाइड होती थी और विट टाइम जैसे ये एक ट्रेंट चला जरही ज किया है कि अग्री कल्चर लैंड की जो नौन एग्रेगल यूस पे पाबंदी होनी जाए जाए तो मलेक साब के रॉंक्ते खड़े हो जाएंगे मलेक साब आपको पता है पंजाब की बात करो पूरे पंजाब में आक पास 34 वीसद सर्टिफाइट सीड नहीं आक पास सर्टिफाइट बीज है ही नहीं किसी भी चीज़ का है 34 वीसद से जादा तो अड़ी गलते ताइद करने लेकिन आमल को ही नहीं मेरे वैसे बज़र्ग हैं फूर्ट स्कूरिटी की जो वजीर हैं पता गर्देई साब को हमारे बड़े सीने सियसेदान है मेरे खाल मैं इस उमर में उनको अलाला करनी चाहिए थी वैसे भी अब बताएं इतना बड़ा एहम शौबाजन के होले नोंने किया हुए और बाइद वेस जो वो कर्तूत है उनके वो भी हमें पता है ये जो बात आपने किये ना सर्टिफाइड सीट की ये हमने आते साथ मैंने ये बात उठाई है बलके ये जब मुझे एगरिकल्चर का रिस्पॉंसिबिलिटी दी गई उस पे इमरान खान साथ से पहली बात ही मैंने ये सर्टिफाइड सीट की और साथ ही इंट्रिक्शल प्रॉपर्टी राइट्स की बात की थी और वो अब अल्ला के फजल से उस पे काम शुरू हो गया है उस पे काम हो रहा है और अब पहली बात तो ये है कि हम अब ब्रीडर्स को उनके इंट्रिक्शल प्रॉपर्टी राइट्स प्रॉटेक्ट कर रहे हैं और कानून बन गया है इसकी रिजिस्ट्री काम के है आप मोटर वे पर जाएं और वो आपको एक जिका बोर्ट नहीं नज़ा आता मलक साब अपना के एंट्रिक्शल प्रॉपर्टी आफ पाकिसान है अपको पता है कि तीन साल पहले पाकिसान दुनिया में सबज़ादा कीनू प्रोडियूस करने वाला मुलता और दो साल के बाद पाकिसान में मलक साभ आपको एक कीनूनी नजर आएगा पेरा तो घर है जी मुझसे ज़दा आए गई नजर कुए सारा ये फॉल्टी बीज लिए आई है मैं अर्ज़ करता हूँ ये जो किनू की आपने बात किया ना वो मेरी बात भी अधूरी रहे गई इस बात को भी अधूरा ना छोड़ लिएगा ये मज़े मुकमल करने दी बिसम आला है क्या सारियां करना को वादा ना करना क्यों का पीटी आई वादा पूरा निजी करना एव वादा करना पूरा निजी करना वादा फेर तोना करना ने मैं तो बाहर निकल कैनू दी गरिए करते नी न न परिद भेखनाज रहे ना पंचा वो सार इक सो ते कर उगा पटरोल में का हंदा टे क्षोथी रेडियाला करयावत आजनना चलो फिर तिसी काल लो वह घखोथी रेडियाला देवाते हुद। अच्छा आर एक सेकंड पाई जान तुसी ते वह हम हैगा ताड़ी पर वह किन ऊएगी किनु में यही होता रहा है कि यहां पर आज तक कोई ऐसी सर्टिफाइड नर्सी नहीं बनाई गई जहां पर डिजीज फ्रीज प्रोडूसिंग कंट्री इंद वर्ल्ड मारपा एक नर्सी नहीं यह विट टाइम जो इसकी प्रोफ्टन होती रहे है रहा है। ग्राफ्टेंग होती रहा है। हम तो ऐसे द्याती माली ग्राफ्टेंग करते रहे हैं उनको तो सेनिटेशन का पूई इलमी नहीं होता था या कुछ सेंस नहीं होती थी। अब हमने एक प्रोजेक्ट शुरू किया है जिसमे इस साल हम पांच नर्सियों को फिनेंशल स्पोर्ट भी दे रहे हैं ताके उन वहां पे फाइटो सैनेटरी पूरी तरह अपलाई हो और पूरी तरह डिजीज और पैसोजन फ्री प्लांट्स वहां पे किये जाएं यह तो ज यह जो आप बात कर रहे हैं अब किनू पहले पादा होता था सरगोधा में जूसरे नबर पैदा होता था टोवा टेक सिंग में लेकिन अब किनू की जो फ्यूचर डेस्टिनेशन है ना वो पक्कर लाइया देरा गाजी खां और मुदफर गाड और इस साइट पे चला गिय 50% subsidy drip irrigation पे दे रहे हैं तो वो चूंके sandy areas है वहाँ drip irrigation के साथ किनू बहुत ज्यादा बेहतर अब मलिक साब आप कोश है irrigation policies है असल मसला पते है क्या मशिर साब इस हकूमत का अलमिया यह हर कां पिछली हकूमत पे यह उनकी वज़ा से है गोवर्नस भी उनकी की उपर है यह कीन करो मंलेज कुछ फोदगी ओजे नागला केंदा मेरा ताया मर गया ज़िया पिछली हकूमत दा काम में है एक बंदे थी जेब कटी की थाने जाकर श्कैल की ती एसे चो केंदा पाई जी यह पिछली हकूमत दा काम है एक मुर्गी ने आंडे देने बंद करते ते पीटी यह अड़े ने रोडा पादता के अज अज़ साधी हकूमत ते ना एक उकुडी नून भी दिये जेने आंडे देने बंद करते मुर्गी ने किया तो अनु की पता है जो हलाब तुसी कर देते ने मैं नू ध्यानदा देना मुश्कल तरीन हो या पया आप PCL ते मैच चल दे पहने जी कोटा जिते, सलामाबाद जिते, लाहर के लंदर जिते जितना ते पाकिस्तान नहीं है ना अजी फिर भी एक टिम जिते के देने हारा ना लेनो एप PCL एकुमदा काम है अब ये जो बात आप कर रहे हैं किनु वाली बात कर रहे हैं रिसर्च करना आपका काम है लोगों जिम्दार को फुसिल्टेट करना आपका काम है आपका नहीं लाके में एक इनुक चोटा फार्मर उसको उसका अवेरनिस नहीं है इवल बिमारी आती है तो वो हकुमत का काम होती है आज़ आप मैं आपको बतातों अब आप आपने बात सही किया कि पीटियाई कहती है साथ का हुकूमत उने की है लेकिन जाहर है कि पिछले तीन डेकट चार डेकट से जो बात करेंगे तो वो जाहर है उनके मोटवेबर तक्तिया पनाने बढ़ी चीए उनकी किसी मोटवेबर ने बढ़ाने बड़ा एक और काम करते है चले मैं इसको एक और जगा ले जाते हैं हमने सींग तोड़ी पसाना है आपसे मैं नाजरीन के लिए बता हूँ और एरम के लिए खासता है क्योंकि एरम इस सक बिल्कुन लॉस्ट है क्योंकि हम एग्रिकल्चर की बात करें ये तो ममी डेडी रहे है ना अग्रिकल्चर जिसके हम बात करें उसमें जराब तो है है उसमें केती बड़ी है उसमें फिशरीज है उसमें लाइफ स्टॉक है उसमें आस्ट्रिच फार्मिंग है उसमें केमल फार्मिंग है उसमें ये सब कुछ आता है अब जब इसको हम डिफरेंट फिल्च में लेगे जाते हैं मसला अगर आज मैं आपको कहूँ कि पिछले तीन साल में मैं कहता हूँ जी शबास रीफ साब को छोड़ दे हम समझते हैं कि वो थेही नहीं क्या बहुत अरसा होगे हैं कि एक लोडन होता हैं इनय साल में मुझे एक फिशरी फार्म बताएं जो मौडल फार्म हकूंत श्लुक ने बनाया हो एक मुझे राइस्टोअक का एरिया बताएं जो हकूंत ने बनाया हो ये औगार अगरा के नहिंए हो पहले कही हैं अज़े तुस्य शकीन करो, मैं खान साथ दे कैंटे, कुकुड़ियां भी लें गया, वो फीड है पाई उन्हों उन्हों, उसारगी मर गया, वो लेने के देने पड़के, अच्छा मैं कुकुड़ियां था, कट्यां था दसना था, बड़ी सीरिस गाले, हर साल सरफ पंजाब म हम जानके मार देते हैं, पट्टी सुंगा के, क्यों, क्योंकि उसने दूद पीना है गाई का, और जिसके होता है, वो अपोड नहीं कर सकता, थीक है न, अब हकूमत कोई ऐसी स्कीम नहीं बना सकती है, कि हम वो पांच हजार रपिया दे के उसको हम वो कटा ले ले लेते हैं और उसको अनिमल फैटनिंग फार्म में ले जाएं, और 120 बिलियन का सरफ बीफ का ट्रेड हो रहा है, और मलिक साब आपको मैं ब्रेकिंग नियूस दूँ, पाकिस्तान इंडिया से बीफ इंपोर्ट कर रहा है, पाकिस्तान अपनी बीफ खपत पूरी नहीं कर रहा है, बिल हलाल मीट की डिमांड है, बिलियन अफ डॉलर्स की एक मार्केट है, 120 बिलियन डॉलर पर एंडियूस और अभी सबसे बड़ी बात है, क्यों कुर्बानी का एक जानवर नहीं बेजरे सुदियरे रेविया, जो पूरी दुनिया से इंपूर्ट करता है, लैधर की मार्केट बहुत जादा आगी हो चालीस वालीस वालीस उजार प्राइगी भीक्री अच्छा इस हुकुम्त में खोता हुटा हुटा कुछ हुए ना अब मैं गर्दियाजी साहब खुदा आदा वास्ता जे और कुछ नहीं तो रोटी तो सस्ती कर दियो और गरीब आदमी राजी के खाते लवे अज जिस दन सस्ती करोगे ना ओसने ना खानी है आज से गले एन तो हुने जाके फजीता फ्लेवर पीजा खाना है ना अच्छाटी यार गुर्ब तो हुट की वया दास मेरे प्रान की खाना बरकर खाना मुझ तेरा चन्डा खाना ला मैं अपनी आख खाना लवे घजी बड़ा जुलम मुंदा बचा रहती है हरोद पापीच पेड़ा मार दी है और मेरे लिए ते मुश्कल वक्त गुजारना भी मुश्कल तरीन होया भी इमाना वक्त नहीं गुजार सकता बचारा यह दी जुतिप आगे कि ओ लैंट और जन्दी देखें आपको मताता हूँ आपको बता पंजाब में मलेक साब सिर्फ हमारी जो 21 फीसद जो में फर्टाइल लैंड है उसमें हम 200 का चारा लगाते है क्योंकि जिस काशकार की चार एकड़ जमीन है उसकी दो मज्जे है वह वहाँ चारा लगा लेता है कि आप उसको खरीदना की उसकत नहीं है अगर यह सारे पंजाब के जानवरों को मुफ्त वंडा दे दे सारे पंजाब के जानवरों को तो सिर्फ पांच मिलियन डॉलर लगेगा लेकिन 21 वीसाद जमीन में साल में तीन दफ़ा आप गंडुम लगाते हैं 11 बिलियन डॉलर की काना को नहीं यार ये प्लैनिंग मैंने करनी है आपने करनी है अपने करनी है चारा जो लगता है उसके लिए दुनिया में चारा लगाया जाता है और अब जो सॉयलेज की जो टेकनोलोजी आ गई है और गॉर्मेंट ने वो सॉयलेज मिशिनरी को भी सबसेडाइस किया है ताके वो जादत चाहिए खुद लगा ले है गरीब आदमी ने ले सकता उससे अब आपको मैं रीजन में बजाता हूँ अब भी इन्होंने खाट पे सबसेडी दी है भाईजन ने तीन उने का तरीन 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 ठीक है ना बड़ी आग लगी थी प्रॉब्लम यह आप खाट पे सबसेडी देते हैं मेरा ना मुबश्य तरीन है मैं 200 ट्रक खाट के खरीद के अपने गोडाउन में बढ़ा देता हूँ अब मैं इन सारों को दार दे रहा हूँ और मैं अपनी मर्जी कीमत वसूल कर रहा हूँ उन से उदार दे दे के सबसेडी आप दें फार्म के साइज के साब से कि अगर मेरी फर्स करें मेरा घर दो कनाल से जादा है तो मुझे क्यों बिजली की सबसेडी मिले जो तीन मर्ले के घर में उसको सबसेडी मिलनी चाहिए आप हर एक के लिए कहाँ दे पहले 100 यूनिट फ्री भी क्यों आप हुण तुसी साथे मकसदे क्रीब तरीन पहुंचे लिए आप मैं पहुंच रहे हैं अपर तुसी आने जे रहे सो आजी ते मरूंदे के अंटी बर्गर भी है की ते हमाँ पीज़ा खाएंगे ने मैं पीज़ा नी खाओंगे हमने बहुत सीरियस टॉप करने मुपश्र साथ सिर्फ तुसी साथे हाख दी जाल कीती है के चारा लाना चाहिए दा है चारा लगे ते पावे ना लगे अब आम दा सकूमत अगे कोई चारा नी चलने लिए अच्छां बेपास हो गया जी पेस गया बलग साथ तन की पता है छे मीने बाद बच्चे अंदे स्कूल खुले जे फीसा दे लिडिया पहिया ने फेर अच्छां बेदे स्कूल मुफ्त बढ़ाया न तुझी होते हैं ना बढ़ाओ बच्चे तक क्या زمین पे आप याना आप अपनी कीमत में लगाते है बराणी का अलग और दूसरा नहरी का अलग उसके बाद जो इसकी दुआई है उसकी कीमत आप ऐसा द Primat नह मेंड़केशन दूनिया में कही का नहिक में नहीकर धुन के नहीं अए बड़ा कोड़ देता है तो तो ते तो जा ए शुकर कर फिर दौस्ट नी एकी मैं मुपहशर शुकर की ता कर देजी तो कोई कताब नी पई नहीं ने फिकान आजी दुनिया दी वाज शुकर का लेंगे ने मन दास्टी मैं उद्धा बॉल लागगा जरदेजी साब तो अठीवाज माहत है मर्द कताब छोटने ते पुटिगा हाथ चोटने बन तगाली पुलादी के डिए टपिक ते गाल कारा था गंदूम जो ते गाल कारे था अब तो अमरीका को भी वह कहते हैं कि कोई मार्केट एकॉनमी नहीं है उसमें भी इस्टॉर्शन्स है जो इन्ट रियल सेंस है या मारे एकॉनमिस्ट की एक फुत्विक करा है बाकी कोस्ट और पॉडक्शन और इंटरनेशनल मार्केट और यह सारे फेक्टर्स जो हैं इनको कंसिडर करके यह आप देखे ना बेदिया में लहौर में बैटे है ना अठारा मील दूर अमरसर है यहां एक एकड़ की यिल्ड क्यों कम है और उस एक एकड़ की यिल्ड क्यों साथ है मैं अर्सकरणूं मैं पाँद गैय Verf datasets और इसी याग्री कल्चर के चकरं में हाँ जो मारा हमारा प्रोग्रेसब वार्मर है वह उसके ब्राबर इल्ड उसर्फ जांगीत नहीं है हमारा मेरी बात तो जो हो ना तिरिफ जांगी तरी नहीं अच्छे प्रोड़ेसब फार्मर्स आज़े बड़े ग्रुप्स हैं बड़े ग्रुप्स को मलेक साथ फार्मर्स सिर्फ फर्क के मुझे लेन करने दे सिर्फ फर्क यह कि इंडिया की प्रोड़क्शन फोकस पॉलसी रही है तुरूआ होगी और हमारी प्रोड़क्शन फोकस पॉलसी नहीं रही इंडिया वाला जो है ना फार्मर को चाहे कुछ बचे ना बचे जब उसने गंदम लगानी होती है तो उसको तमाम इंपुट्स गौर्फट दे देती है और पोरे वहां पर चाहिए यहां पर जाहिए न उसका पाइवर कितना कम है उसकी भी वह ज़्या है पाइर टैरिफ है है यह नहीं और वह इसलिए नहीं नहीं है तकी नहिरी पानिए उन्होंने में रिवाई वोजा जिस तरह उनका वाटर टेबल दीचे जाए और ड्रोन टेक्नॉलोजी तो हम भी वह हमारा अभी हमने परानी यूनिवस्टी ने एरफोर्स एक एग्रिमेंट किया है और हम भी एग्रिकल्चर में जब लेका ना मलेक साब पर आप लेका फोर्स आदी फैर आप लोगों पर लेका आई हो यार आप सबर भी तुनी आप लेका ने जते हैं तो आप लेका ने बर्गर बनाने का तरिका है अब हम फन टॉक करेंगे बहुत सीरियस हो गई है बाते इस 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 पोस्त बी फवनी मरक साब आप मुझे बताएं जब आप काम करते थे इनके स साथ किस किसम का एक्स्पीरिंस था दोनों इतने हेड्स्ट्रॉंग किसम के दो जर्नलिस्ट मुश्किल था लडाईयां होती थी कमफटबल था क्या सीन था आप ही बताएंगे वो बताएंगे वैसे मैं एक गुजारश करू हूँ मुझे लुक्मान साब के बारे में टीवी बड़े पराने दोस्ता हैं और श्यसाब की यह खुबी है कि आप उनको टीवी पर टीवी पर जैनलिस्ट थोड़ा सा अब अर्ज करूँ कि होता ही प्लांट है थोड़ा सा जनलिसम क्या है यानि हम किटिक होते हैं हकूमत की पालीसियों पर हम अपोजिशन की पालीसियों जब भी करते हैं आप लोग टीवी के सामने मेरे हर में थोड़ा सा अंकर थोडा है थोड़ा थोड़ा भी में मुश्ते मैल है हम सारा उसका हैं नहां आप जितना पॉर्शन एकरिकल्चर ग्रोथ के पर हमने बात की है नहींसे नहीं नहीं देखेगा तेकिन जो आप होनी जरूरी है मैं थोड़ी सी ऐसी बात करना हूँ जो गर्देश साब की मजुद्गी फायदा उठा के वो बशेर असंद साब थे हमारे वजिर खजाना में एक अख़वार में काम करता था मैंने उसे पूचा क्या मुलक में माशी तरकी हो रही है उनने बड़ा खुब कर दें इसे गरीब आदमी ने रेश्टरॉन पर जाके खाना नहीं खाना है उसे पेटरॉल सस्ता मिले उसे बिजली सस्ती मिले उसे घी सस्ता मिले उसे चीनी सस्ती मिले उसे डाल सस्ती मिले उसकी जिंदगी तब बच्चती है अब देके मैं अब पंदरा दिन के बाद बढ़ने लगी वाकी हकुमत ये कर रही है जब वो पंदार रुपए बढ़ेगी तो उसका जो वैगन का क्राया वो एक साइड का तीन रुपए बड़े अराम से बढ़ जाएगा अब जो उसके रोज के छे रुपए फाल्टू के आगे वो मैं जो बताएं घर अपने का का काम करें लेकिन जो बुनियादी ज़रूरियात हैं उनके लिए हमें फकीर ना बने हमें ये ना क्या है साथ प्रोग्राम में हमने इतना अदाफा कर दिया हम भीक नीम लेना चाहते हम यूटिलिटी स्टोर में भी अगर समान ना मिले और वो और लोग ट्रक निकाल के ले जाएं वहां से तो फिर तो फैना जी पर गवरनन्स है ना वो नून लीक तो नहीं वो पीपल्स पार्टी तो नहीं समयदार इसका तो कोई स्पेसिफिक केस अगर कोई होगा तो मैं हमारे तो दूट नो मैं आपकी मिनिस्ट्री का बताता हूं चले तो पता हूं की करीए जाए बस की करीए या पढ़ दे ही रही है आन तो पहले होना थे हमने खुद प्रोग्रेम्स किये मैंने और मैंने क्लेम किया कि ये अपना बंपर क्रॉप जाना ये शॉट हो जाएगी और इसमें आपके एक वजीर साब जो है वो उसमें करप्चिन उ इंपोर्ट करनी पड़ दी अब मुझे बताएं ना हमारे फार्मर को कुछ मिला और आप इनकी जीव से चला गया गुजारिश ये है कि ये जो अभी गौर्वर्मेंट ने इंपोर्ट का फैसला किया है ना वो एक बफर स्टार्ग मेंटेन करने के लिए किया है और हमारी ल छोड़ बाए मैं इंटरनेशनिल प्राइस से ज्यादा होगी आपकी गंधम जूए एक आपकी सर्प्मवोगी जब भी इंटरनेशनल प्राइस से भी लोगल करा स्सकी मैं व Bay Caitlinा सैंब striving तो मेरी यही तो गुजारिश है ना हमारा पूरा वेस्टन बॉर्डर जो है ना वो पूरस है और तो भी फिर उनको इंटर डिस्ट्रिक्ट भी बेच दे ताके वो तो चार पैसे जाता कमा ले है आप उसको कहते है तुम डिस्ट्रिक्ट से बार नहीं बेच सकते हैं खोद आप अफ़ गारिसान चूरी करा रहते हैं अब तो नहीं करा जाते हैं ना देखर ना सब्सक्राइब करूँ गर्भी ब्लेम करूंगा ये अमीर आदमी के रहने का मुल्क बान जागा घरीबों का मार देंगे बड़ी असानी के साथ आपने जो इतने दावे की थे मुझे बताई एक बात कस्टम की जो चोरी होती है बाइजान एक मिनट मैं आपके किसाम जबता हूँ ये क्योंके अगरिकल्चर के वजीर है मैं इन से डिरेक्ट सवाल करका आपको मैं बता रहा हूँ आने वाली है ये दे कुर्बान मैं आपको अल्ह ताला सफैद पूशियां लोगों की काई में रख ले तोसी अपने मसाइयां देखना ना कुर्बानी की णी हो लगी नहीं अगर सकता है आप अद उसमगलिंग की वजज़े से इस मुल्क को अ extra औरबों रॉपे के ट्रैविनियू का नुकसान उठाना पड़ता है यहां से आप बगावर टेस्के आप सिमेंट उनको दे रहे हैं उस तेल के बदले हैं हर बार्डर से आप समगलिंग करते हैं पकस्तान में उस समगलिंग की वएसे आपकी इंडस्ट्री तबाव बरबाद होगी है और इसके अर्बों रपे चले सार, मलेक साब यह जो लौर का बॉर्डर है आप जिसे बारा किलो मिटर दूर बैठी हैं यहां से रोज आपका कपड़ा आता है इंडिया का पूरी आपकी आजम क्लॉथ मार्केट बरीवी है है यह इंडिया का मल वहां प्राक्सानी तो मल चली नहीं सकता कि कौम, यह तो कौम का, ववर्राल रमिया है ना रृज़ आपकॉमत का काम है सर सहाठते बाद चौन incub Umasa अब पर भी ठक जाते है हाँ दू ए अपने ल कार्ड बे लेन करती थी अब इंसाफ हेल्थ कार्ड है कल पीपी हेल्थ कार्ड होगा नहीं आप मुझे बता दें कि पीपल्स पार्टी को ना पीएम एल्एन को ना काफ लीग को ना तरीक कि अब इंसाफ को ना एम को यह हक नहीं है कि जो आप टैक्स पेर के पैसों से लोगों को मुराद दे रहे हैं उसके आप उतना जंडा लगाए इंसाफ कार्ड या अपने नाम से उसको कर दे या आपकारी नहीं सकते यह इल्लीगल है अनकॉंस्टूश्टूश्टूश्टू जंडे को एक इनसाफ कार्ड पर लगा कि लोगों कुस्वर में दे रहे हैं आप हर चीज को निगेट करें जो आपने दावे कि आप देख लिए हमारा एगरी कल्चा कार्ड जो है उसमें किजी कि इसम का जंडा नहीं नहीं हैं मतलब ओ मारे दोस्त हैं मुझे गिला क्या है मुझे इनसे गिला की है मैं गलती करता हूँ मुझे गलती मानने में को तकलीफ नहीं चाहिए इनसान बड़ा गोई होता है ना क्योंकि आहां गलत हो गया है वह आप जो गलतीयां कर रहे हैं उसको मान लें अब मैं छोटी से मिसाल दूँ आपने सुना होगा बल्दियाती से गिदारे ए freshmen कोर्डरह से मुटल की हुए है स्प्रीम कोड ने बाल की आफिर नहीं बाहर कर ला जाय के आप सी बल्दिया दे कर दा करेंगे बलतियाती दारों को प्रोग्राम होता था और वो हुआ यह उसका बैग्राउंड यह था उसका स्टूरी टेलिंग का कि एक डाक का लिफक थेला था और वो गुम गया और 15 साल के बाद वो रिकावर हुआ कहीं से तब पोस्ट आफिस ने कहा कि हर एक को हम उसका हथ पोचा दे अब किसी को 15 साल बाद परा चला कि फलाँ रिषदार की डेथ हो गई है फलाँ की शादी हो गई हर घर की एक कहानी होती थी अब मुझे लग यह रहा है कि अगले एलेक्शन में हर पार्टी की एक कहानी होगी और यह जो अवाम है ना बचा रहा है यह खुद हकुमनतों का क्या होता है मैं बता हूँ गरदी साब भी माशाला पर कलास से बिलांग करते हैं बड़े जमीदार है आप और मैं भी यह मीडिया की एलेक्टानिक मीडिया ने हमारे भी रोजी एच्छी चला दी है यह आम आदमी से जाके पूछे ना कि जो 130 से घी लेता था आज 30,000 पे देता थाँ आज 30,000 पे देता था आज 8,000 पे देता था उसके जिंदा रहने का आपने कौन से इमकान चुड़े मैं आपको एक और बाता हूँ जो गंदम 13 साब बठा रहे हैं मैं आपसे गुर्षर साथ इतनी तकलीफ दे सुरुतियाल है, मैं नाम इसली नहीं लेना चाहता, चुकि वह एक परसनल मीटिंग में बात हुई थी, और ये साफती रसूलों की भी खिलाफ है, एक बड़े साथ से मैं यही रोना रोया कि या ठीक है, मेरा शायद गुजारा हो एक बड़े साथ साथ सानुम में आउंक रहेगा, एक गड़े साथ सानुम में आउंक रहेगा, मेरे कार बड़ा प्रॉबलम है, अच्छा ही रहेगा, एक बड़े साथ सानुम में बिमारी आईवी है, अब बाकी बताए को मुर्गी में बिमारी है, क्या हम उसे बचे है, पिछले दिनों एक ख़बर ऐस तरह चली थी, लेकिन अभी तो वेरिफिकेशन हो गई है, कि वो मुर्गी पर मुझे एक बात याद है, मुर्गी पर मुझे एक बात याद है, हमजा शिबाद शीफ को आप गिफ्तार क्यों नहीं करते हैं, नहीं वो तो भाई अंदर था जिपमें की हुई है, नहीं अजिए अजिए अगर मैं बिलकुल पी टीई आई का स्वोक्स परसन ह तो मैं आपको इस पर यूं करके ले जाओंगा सबसे बड़ी बात ही है के नून लीग की अकूमत को और मुशर्व की अनकी कीमते भी कंपेर कर लेते हैं जरा हर आने वाली अकूमत जो है ना उसके दोर में एक सर्टन लेवल की मंगाई हो इतनी कंप भी मंगाई है नहीं नही जड़ गए बहुत लोग गरीब हो गए और पिछली की बात कर रहो एक सो दो पर जब चोड़ा था मैं उसकी बात कर रहो देखें जो हमें गिला है ना इनसे हमें बुरी गवननस के पर उसमान बस्दार की के लोहौर की अगर 14 मंडियों है तो 14 मंडियों में प्याज एक कीम हैं कभी उनके आप दफातर में जाके देखें एसी और डी सी नहीं होती ही नहीं हो जो अक्षे कुमार स्टैर है ना गाड़ी से ऐसे निकलता है नोजवान जिसने कभी जिन्दगी में अच्छा नार्मली जो डेपॉटिशन भी बात किया करते थे वह अब धरदर वो काम हो को यंग से नोजवान है गाड़ी से निकलता है एन एक उसने लगाई यह थी गलासान गलासे बाहर ख़ड़ा होता है एक दूचार मेरे भी वाकफ करा है मैं के बर खुदार जाके काम कर यह अक्षे कुमारला मुर्ग नहीं है आशला एक स्पोक्स परसन सी मैं की नालवा व उसे जादा मैं बता सकता हूँ उस अंडे के फाइदा होता है एक हम पढ़ किया करें कि हम पढ़ कियाते हैं हमें पता होता है सिद्धा कावना हकूमत हुन जालम तरीन हो गई है तरीन हर बार इस जादा है यह सैंस मुझे समझा दें आप यकीन माने कि मैं अपनी बाह चलें का रिता हूँ जो बिजली का बिल यह दो जो चोर खुमरां थे जिनको आप चोर कहते हैं नौज शुरी फर्जदारी इन दोनों के जो दोर में अपने घर का बिल देता था अगर मैं तीन हजार पे देता था आज मैं तीस हजार पे देता है वो जो आप लोगों ने जो है ना ये पावर प्लांट सगरा से इन से मौइदे किये थे ना उसमें जो हीट रेट आप ने चोड़ी करने दिया और 496 बिलियन आप जाते वे एलेक्शन से एक मीना पहले जो देखे गए सारों को पावर क्रियाट करके और होस्टेज बना दिया इस मुल्क को उस वज़ा से बिजली बढ़ी है क्योंकि हमारे सिर्फ डिस्रिब्यूशन के लॉस नहीं हमारे लॉस नहीं हमारे लॉस नहीं बड़ी डिबेड कर सकता हूँ मैं और वश्राए लिए लविन आदेए लिए भी में ऑपनी फोटो काप यह असंद बिल नहीं बिला दी अच्छा किराची दिए शारीया इमारे टार दीं आपना कर रेगलर्राइ लेया बाट वाट आज़ा वो इनका जवाब है इनका सवाल नी बनता ने अगरिकल्चर के मिनिस्टर है पाजिकर्द जाथ एक करोड नौकरी कदू हारी है दो क्रोड बन्दा वेला करें कि आए था है एक प्रोड नौकरी वो खतम हुएगी आएगी निया तुसी जो समझेव इस पे तो रोज बात होती है कि economy turn round किस किसम की हो रही है तो इसको अब हम रहने देते हैं अगर आई लांतों में खाना खाने जाएंगी तो आपको पांच परसंट कम टेक्स देना पड़ेगा यह अगर आप स्टाक मार्कीट में दो-चार आप इन्वेस्मेंट करेंगी तो आपको दो परसंट टेक्स कम देना पड़ेगा यह नहीं उनके लिए बड़ी शिकानवी है अफटमा टोटल पाकिसान का आट फीसर आप इस्वफयूट हिस्पान बनता है बिजिनसमेंट का आपने आएफ़ी सदामादों के लिए पूरे मुल्क के बिजिसमेंट को आपने ओड़ा लिए यह ज़ाई लिएन अफञ़ नहीं एक्स-पोर्ट में कितने कि दो साफी बात थे एक वजीर बात था अग मेरे ना मलेशिया दी फाउज बना थी अब आप फेर पेस्दी पेस्दी हो जिए लए ना वो सकून कबर में आएगा बस ठीक है तो बढ़ फाथ हतम है उन तैसी कबर दी कोड तरीन पहुंच गए है जाए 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 अब भो करींगे thank you so much for coming Thumbse up for holding up against both of these ठीक है म्मेर्यक साथ thank you for having and viewers thank you so much for watching please keep watching till next time Allah Elementary